Naxalism या Left Wing Extremism एक ऐसी लड़ाई जिसमें हमारे ही लोग हमारी ही सरकार के अगेंस्ट लड़ रहे हैं, हथियार उठा के बैठ चुके हैं और अपनी पैरेलल गवर्नमेंट्स भी चलाने की कोशिश कर रहे हैं। Welcome to this 15 minute series. आज के इस छोटे से सेशन में हम Naxalism को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे, एक ब्रीफ रिवीजन करने की कोशिश करेंगे कि क्यों ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है, कुछ हिस्टोरिकल रीजंस क्या हैं इस प्रॉब्लम के, कब ये प्रॉब्लम अपनी चरम सीमा में पहुंच गई थी, लगभग 2009-2010 के बारे में डिस्कस करेंगे, और उसके बाद कैसे एक डिक्लाइन देखने को मिला है इस प्रॉब्लम के अंदर। अभी तक ये प्रॉब्लम खत्म नहीं हुई है, बट कुछ हद तक एक डिक्लाइन देखने को मिला है। तो इस पर्टिकुलर सीरीज को शुरुआत की शुरुआत करते हैं बाय अंडरस्टैंडिंग कि Left Wing Extremism का मतलब क्या है, क्यों इसको लेफ्ट विंग के साथ जोड़ा जाता है। देखिए, दो तरह की आइडियोलॉजीज होती हैं बेसिकली, लेफ्ट विंग या राइट विंग। जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पे कई बार बोल देते हैं कि बीजेपी जो रूलिंग गवर्नमेंट है हमारे देश की, वो एक राइटिस्ट गवर्नमेंट है, राइट। ये लेफ्टिस्ट जो गवर्नमेंट होती है, लेफ्टिस्ट जो भी आइडियोलॉजी होती है, इसकी शुरुआत होती है मार्क्स से। कार्ल मार्क्स लेकर आए थे एक आइडियोलॉजी जिसको कम्युनिज्म की आइडियोलॉजी बोलते हैं, तो उनकी आइडियोलॉजी पे बेस्ड है ये पूरी, अ, इनकी, अ, Left Wing Extremism या Naxalism की आइडियोलॉजी भी। कार्ल मार्क्स का सिंपल कहना यह था कि भाई दो तरह के लोग होते हैं, एक होते हैं हैव्स और एक होते हैं have nots. और एक टाइम ऐसा आ जाता है कि जो have nots होते हैं, जिन लोगों के पास, अ, कैपिटलिज्म या पैसा नहीं होता, जिन लोगों के पास रिसोर्सेज नहीं होते, वो लोग उन लोगों के ऊपर हमला कर देते हैं जिनके पास रिसोर्सेज होते हैं, और उन सब लोगों के रिसोर्सेज आपस में बांट लेते हैं, राइट। तो ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जिसको अंडरस्टैंड करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये जो लेफ्ट विंग या लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी है, ये बिलीव करती है कि लोग इक्वल होने चाहिए और रिसोर्सेज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होने चाहिए, राइट। कार्ल मार्क्स ने ये थ्योरी दी, ये अंडरस्टैंडिंग उन्होंने डेवलप करी, बट इसको इंप्लीमेंट नहीं किया कभी भी। इंप्लीमेंट किसने किया? माओ जेडोंग ने। कहां पे किया? चाइना में। और वो आइडियोलॉजी चल के इंडिया पहुंचती है और इंडिया में Naxalism का फॉर्मेशन हो जाता है और Left Wing Extremism के साथ इसको जोड़ा जाता है। एक्सट्रीमिज्म वर्ड का मतलब ही बेसिकली ये है कि वो लोग हैं जो आर्म्स उठा रहे हैं अगेंस्ट द गवर्नमेंट या अगेंस्ट द लोकल पीपल या अगेंस्ट द स्टेट सिंबल्स, इसलिए इसको एक्सट्रीमिज्म के साथ जोड़ा जोड़ा जाता है, राइट। अपने पॉलिटिकल एजेंडा को पूरा करने के लिए ये लड़ा, लड़ाई के लिए भी तैयार हैं, ये आर्म्स और एम्यूनिशन की यूसेज करने के लिए भी तैयार हैं। तो let us briefly try to understand कि भाई Naxalism शब्द कहां से आया, राइट। Naxalism, ये जो वर्ड है Naxalism, ये डिराइव होता है नक्सलबाड़ी गांव के नाम से। नक्सलबाड़ी एक गांव है वेस्ट बंगाल के अंदर, जहां पे इस पूरे प्रॉब्लम की शुरुआत देखने को मिली। बेसिकली नक्सलबाड़ी गांव में एक पीजेंट अपराइजिंग हुई या एक पीजेंट रिवोल्ट हुआ। हुआ क्या था बेसिकली, एक, एक, अ, लैंडलॉर्ड के कुछ गुंडों ने आकर, लैंडलॉर्ड के कुछ गुंडों ने आकर एक ऐसे इंसान को मारना शुरू कर दिया जो कि एक पेजेंट था और अपनी ही खेती कर रहा था अपनी ही जमीन पे, राइट।
उसको मारपीट करके उसको काफ़ी ज़्यादा मारा पीटा और उसके बाद ये जो रिवोल्ट है ये बढ़ना शुरू हो गया। चारू मजूमदार, कनु सन्याल, जंगल संथम, कुछ ऐसे लोगों ने इस पूरे के पूरे मूवमेंट को बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली कैरी आउट करना शुरू कर दिया। 1967 की हम ये बात कर रहे हैं, बट ऐसा नहीं है कि ये जो Naxalism की आइडियोलॉजी है, जो लेफ्ट विंग की आइडियोलॉजी है, ये 1967 के बाद इंडिया में देखने को मिली नहीं। इससे पहले ये जो लेफ्ट विंग या कम्युनिस्ट की आइडियोलॉजी थी ये 1920s में ही इंडिया तक पहुंचनी शुरू हो चुकी थी। एंड इसके अलावा 1946 में 1946 में जब तेलंगाना के अंदर भी अपराइजिंग चल रही थी जिसमें पेजेंट्स और लैंडलॉर्ड्स के बीच में लड़ाई चल रही थी, उस टाइम से ही इसके बारे में बातचीत होनी शुरू हो गई थी। बट 1967 का जो ये केस था जहां पे लैंडलॉर्ड्स के गुंडों ने आके एक लोकल पेजेंट को मारना शुरू कर दिया, उसके बाद ये जो मुद्दा था ये बहुत ज्यादा लाइमलाइट में आना शुरू हो गया, राइट। अब थोड़ा सा ये समझ लेते हैं कि क्यों ये मुद्दा देखने को मिल रहा था। ब्रिटिशर्स उस टाइम पे इंडिया में रूल कर रहे थे, राइट। एंड ब्रिटिशर्स ने जमींदार्स को अपॉइंट कर दिया था कि टैक्स कलेक्शन अब हम नहीं करेंगे, एक मिडलमैन करेगा जो कि होगा जमींदार। अब जमींदारों को क्योंकि ये पावर मिल गई ब्रिटिशर्स की तरफ से, जमींदारों को लैंड भी दी गई ब्रिटिशर्स की तरफ से कि भाई हम आपको लैंड भी देंगे, आप हमारे साथ लॉयल रहो और आप लोगों को एम्प्लॉय करो उस लैंड के ऊपर, उनसे काम करवाओ और हमें टैक्स कलेक्ट करके दे दो। तो इस वजह से क्या हुआ, जमींदार के पास अनड्यू पावर आ गई, राइट। अनड्यू पावर आ गई तो हुआ क्या, कहीं ना कहीं लैंड कॉन्सेंट्रेट होनी शुरू हो गई, कम लोग ज्यादा लैंड को ऑक्यूपाई कर रहे थे, राइट। उस वजह से जो लेबरर्स थे, जो पेजेंट्स थे, उनके साथ बहुत गलत अत्याचार हो रहा था उस टाइम पे, इन लोगों के डिमांड्स को पूरा नहीं किया जा रहा था। तो ये कुछ बैकग्राउंड रीजंस थे जहां से ये कहानी शुरू होती है और कैसे 1967 में फिर एक पीजेंट रिवोल्ट, जो नक्सलबाड़ी पुलिस स्टेशन था वहां पे रिवोल्ट हुआ और वहां पे काफी हद तक हाथापाई हुई, जिसकी वजह से ये जो इशू है इतना बड़ा बन गया, राइट। तो इसके अलावा नेक्स्ट चीज हम बात करते हैं कि जो इनकी आइडियोलॉजी है, जो हमने अभी ब्रीफली पहले भी डिस्कस किया था, ये जो आइडियोलॉजी है Left Wing Extremism की, it comes from Karl Marx. Karl Marx ने कम्युनिज्म की थ्योरी दी और वहां पे उन्होंने बोला कि लोगों को इक्वल होना चाहिए, भगवान में बिलीव नहीं करना चाहिए एंड हर चीज कुछ भी रिसोर्सेज हों वो इक्वली डिवाइड होने चाहिए, किसी के पास ऐसा नहीं होना चाहिए कि ज्यादा रिसोर्सेज हैं और किसी एक के पास बहुत कम। तो ये आइडियोलॉजी सिर्फ और सिर्फ दी गई थी कार्ल मार्क्स के द्वारा, बट इंप्लीमेंटेशन का काम हुआ चाइना के अंदर जब माओ जेडोंग, जिनका हम यहाँ पे नाम पढ़ते हैं, माओ जेडोंग ने इस आइडियोलॉजी को इंप्लीमेंट करके दिखाया कहाँ पे, चाइना में। और चाइना में इन्होंने जो रूलिंग गवर्नमेंट थी उसको ओवरथ्रो किया और अपना रूल एस्टैब्लिश किया। और उस एस्टैब्लिशमेंट के बाद ये इनकी जो आइडियोलॉजी थी ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग आइडियोलॉजी का इसने रूप ले लिया और कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी इंडिया में भी काफी जगह जो है देखने को मिली, राइट। आपने सुना भी होगा सीपीआई जो पॉलिटिकल पार्टी है वो कहाँ कहीं ना कहीं वो माओ जेडोंग या कार्ल मार्क्स से इंस्पायर्ड है, राइट। ऐसा नहीं है कि हमारे जो खुद के फ्रीडम फाइटर्स थे वो इससे इंस्पायर्ड नहीं थे, नहीं, भगत सिंह खुद भी जो है कम्युनिज्म के आइडिया से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। तो माओ जेडोंग की ये जो लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी थी ये इंडिया में काफ़ी फेमस होने लगी और इनके जो फाउंडर्स थे Naxalism के, वो बोला जाता है कि कहीं ना कहीं हद तक चारू मजूमदार और कनु सन्याल जो थे, ये मेजर फाउंडर्स थे इस मूवमेंट के, जिन्होंने माओ जेडोंग की जो आइडियोलॉजी थी उसको उस टाइम पे बहुत हद तक प्रोपोगेट किया और अग्रेसिवली उसको, उसके ऊपर काम करना शुरू किया। अब जब ये मूवमेंट शुरू हुई या जब ये रिवोल्ट जो है पूरा शुरू हुआ, उस टाइम पे काफी हद तक ये रिवोल्ट जो था, क्योंकि शुरू वेस्ट बंगाल से हुआ था, ये 1967 की हम बात कर रहे हैं, तो 1967 का ये जो रिवोल्ट था, क्योंकि शुरू वेस्ट बंगाल से हुआ था तो काफी हद तक तो वहीं तक सीमित था, बट धीरे धीरे later on it started moving to other areas as well, जैसे कि उसके आसपास के एरियाज, जैसे कि हो गया छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यहाँ तक ये सारी चीजें जो हैं पहुंचनी शुरू होगी। और आप देखेंगे कि कुछ सालों में ही एक रेड कॉरिडोर जो है वो डेवलप हो गया, and red is the colour of revolution, इसलिए रेड कलर के साथ इसको एसोसिएट किया जाता है। और एक टाइम ऐसा आ गया जब बहुत सारे एरियाज जैसे कि Chhattisgarh today, present day Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal, Odisha, Andhra Pradesh, इन सारे एरियाज में ये जो आइडियोलॉजी थी ये बहुत ज्यादा स्ट्रांग होने लग गई, राइट। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो Naxalism एक ऐसी चीज थी, इतनी अच्छे से ऑर्गेनाइज करी गई थी कि सिर्फ और सिर्फ आर्म्ड रेबिलियन के ऊपर फोकस नहीं किया जा रहा था, इवन इंडिया के लीगल सिस्टम में आकर भी लड़ाई करी जा रही थी, जैसे कि पॉलिटिकल पार्टीज को फॉर्म किया जा रहा था। अगर आप लोगों को पता होगा सीपीआई जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है, जिसके बारे में हमने अभी थोड़ी देर पहले भी डिस्कशन किया था, उसके भी फैक्शंस बन गए, राइट। सीपीआई एम करके, सीपीआई माओइस्ट करके एक पार्टी है जिसको 2009 के अंदर बैन भी कर दिया गया, क्योंकि ये लोग चाहते थे कि हम लड़के स्टेट से लड़के उनको हटा दें। इनका कभी भी रिक्वायरमेंट ये नहीं है कि हमने देश से अलग होना है, ये चीज अंडरस्टैंड करना बहुत इंपॉर्टेंट है। They never want to make a separate country, नहीं, ये हमारी करंट रूलिंग पार्टी को, रूलिंग गवर्नमेंट को ओवरथ्रो करके अपनी गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करना चाहते हैं। ये बोलते हैं कि जो आज की सरकार है वो इक्वालिटी में बिलीव नहीं करती, वो डेवलपमेंट में बिलीव नहीं करती, हमारे तक कुछ पहुंचा ही नहीं है आज तक। हमारे एरियाज में जहां पे हम रहते हैं वहां पे डेवलपमेंट नहीं देखने को मिली, वहां पे सरकार का किसी भी तरह का आप कह सकते हैं इंटरेस्ट देखने को नहीं मिला, तो इसलिए हम चाहते हैं हम अपनी सरकार चलाएं, क्योंकि हम ट्राइबल लोग हैं, हमारी लैंग्वेजेस सब डिफरेंट है, हमारी जो कल्चर है वो बहुत डिफरेंट है, हम दिखते भी आपकी तरह नहीं है, तो हम अलग से अपनी सरकार चलाएंगे जिससे हम अपने हिसाब से लोगों को जो है वो मैनेज कर सके, अपने एरिया को मैनेज कर सके। तो अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट 2009 के तहत ये जो पार्टी थी CPI India, CP communist party of India Maoist, इसको बैन कर दिया गया। ऐसी और भी कुछ पॉलिटिकल पार्टीज थी जिनको इस रीजन की वजह से बैन कर दिया गया था। अब शुरुआत तो हालांकि वेस्ट बंगाल में ही हुई, बट धीरे धीरे जैसे कि हमने बात करी थी कि ये स्प्रेड होना शुरू हो गया, ये सारा इशू जो है और स्टेट्स में पहुंचना शुरू हो गया। और अगर हम 2018 के नंबर्स की बात करें या 2018 के डेटा को देखें तो काफ़ी हद तक महाराष्ट्र में भी इसके फुटप्रिंट्स देखने को मिले, राइट। झारखंड के अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग फुट होल्ड इन लोगों ने जमा लिया, बिहार तक भी ये पहुँचने लगे। और एक टाइम तो ऐसा भी था कि जब खालिस्तान वाला इशू चल रहा था, ब्लू स्टार ऑपरेशन 1984 की मैं बात कर रहा हूँ पंजाब की, उस टाइम पे भी ये लोग जो है सपोर्ट कर रहे थे खालिस्तानी मूवमेंट को, राइट। तो गवर्नमेंट के अगेंस्ट कुछ भी हो तो वहां पे ये लोग अपनी प्रेजेंस जो है दिखाना चाहते थे। तो इस तरह से ये पूरी आइडियोलॉजी के ऊपर काम चल रहा था। शुरुआत कैसे हुई उसके बारे में हमने बात करी है। तो फेजेस रहे हैं Naxalism के, ऐसा नहीं है कि जैसा फेज ये 1967 में था वैसा ही आज है, नहीं, बहुत सारे चेंजेस देखने को मिले हैं। क्या चेंजेस हैं वो थोड़ा सा उसके बारे में चर्चा करते हैं। 1967 से लेकर 2004 तक जब Naxalism की एक्चुअल शुरुआत हम नोट करते हैं, नक्सलबाड़ी गाँव के उस जिले से नाम पड़ा उसके बाद हुई, तो 1967 से 2004 तक काफी हद तक इनके ऑपरेशंस ना बीच में अनऑर्गेनाइज चले, फैक्शंस थे, कोई इंसान कुछ चाहता था, कोई इंसान कुछ। जब चारू मजूमदार की डेथ हो गई तो उनको बहुत लोगों ने बोलना शुरू कर दिया ये तो बहुत वीक लीडर हैं, तो उनके अंदर भी बंटवारे होने शुरू हो गए कि भाई Naxalism के अंदर भी जुट बनने शुरू हो गए, डिफरेंट डिफरेंट पार्टीज बननी शुरू हो गई। तो ऐसे ही सीपीआई के भी काफी सारे फॉर्म्स निकले, सीपीआई एमएल बन के भी एक मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट करके भी एक पार्टी बनी, सीपीआई एम आपने अभी देखा, मैंने आपको बताया भी था, राइट। तो काफी सारे फैक्शंस डेवलप हो गए, काफी हद तक अनऑर्गेनाइज सिस्टम था। और तब तक ये लोग ना तो इतने अच्छे तरह से ट्रेंड थे कि वेपन्स को यूज कैसे करें, गोरिल्ला वॉरफेयर के अंदर बहुत ज़्यादा एक्सपर्टाइज नहीं थी इन लोगों की, तो काफ़ी हद तक अनऑर्गेनाइज्ड वे था। और 1966 के अंदर हम देखते हैं कि इंडिया में इंदिरा गांधी जो है प्राइम मिनिस्टर बन जाती हैं। इंडिया इंदिरा गांधी का आपको मालूम ही है, 1984 में उन्होंने खालिस्तान के अगेंस्ट भी बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन अपनी होल्ड करके रखी और बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से उस रिवोल्ट को बंद किया। 1967 से 1971 जब तक इंदिरा गांधी जो थे वो प्राइम मिनिस्टर थे, 1971 में उस टाइम पे आपको याद होगा कि बांग्लादेश को भी हम फ्री करवाने की कोशिश कर रहे थे, तो मिलिट्री के पास बहुत ज़्यादा पावर आ चुकी थी, राइट। 1971 के उस एरिया में जहां वेस्ट बंगाल में इंडियन की इंडिया की पूरी आर्मी पहुंची हुई थी, उस टाइम पे आइडियोलॉजी ये थी इंदिरा गांधी की सरकार की कि अब हम पहुंच तो चुके हैं आर्मी के साथ वहां पे, तो क्यों ना आर्मी अगर वहां पे पहुंची हुई है तो साथ के साथ Naxalism को भी खत्म कर देंगे, राइट। उस टाइम पे आप देखोगे बहुत बुरी तरह से इस पूरे रिवोल्ट को क्रश कर दिया गया। 2004 तक बहुत ज्यादा इसमें जो है अपराइजिंग देखने को नहीं मिली, राइट। बट 2004 के बाद चीजें काफी हद तक बदल गई। 2004 के बाद हमें देखने को मिला कि बहुत ज़्यादा हद तक रिक्रूटमेंट जो है Naxalism के अंदर इन लोगों ने करी, बहुत ज़्यादा लोगों तक अपनी बात को पहुंचाया, बहुत ज़्यादा डेटा के ऊपर इन लोगों ने बहुत ज़्यादा स्टडी करी, ये तक देखा कि किस डिस्ट्रिक्ट में कितने लोग एजुकेटेड हैं, कितने अनएजुकेटेड हैं, कितने लोग फार्मर्स हैं, कितने लोगों का क्या क्या प्रोफेशन है, किन लोगों तक हम अपनी बात पहुंचाएं जो कि आके हमें सपोर्ट कर सकते हैं, राइट right, तो बहुत ज़्यादा एक्टिव काम किया गया आफ्टर 2004 और 2004 से लेके 2010 के बीच में बहुत हद तक हमें देखने को upsurge milli in the number of clashes with the government. State symbol के साथ बहुत ज़्यादा क्लैशेस देखने को मिले, और इनकी रिक्रूटमेंट्स भी बहुत ज़्यादा ज़्यादा हाई लेवल पे देखने को मिली। 2004 के और 2010 के बीच बीच में जो रॉ है, रॉ जो हमारी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है, उन्होंने एस्टिमेट किया कि लगभग 20,000 आर्म्ड नक्सलाइट्स जो हैं वो आज की डेट में एक्टिव हैं और 50,000 रिजर्व्ड कैंडिडेट्स हैं जो अभी तक रेगुलर कार्डर में हैं, बट उनको कभी भी आर्म्ड नक्सलाइट्स के अंदर कन्वर्ट किया जा सकता है। So at that particular time between 2004 and 2010 we were actually fighting in our own country with our own people, और इस लेवल पे हम लोग जो है फाइट कर रहे थे। इस पूरे एरिया को जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया था कि रेड कॉरिडोर भी बोला गया, और इस पूरे एरिया में स्पोरेडिक इवेंट्स हो रहे थे, कभी किसी बस को आग लगा दी, कभी किसी पुलिस स्टेशन को तोड़ दिया। अब ये लोग बोलते थे कि डेवलपमेंट नहीं है, तो गवर्नमेंट डेवलपमेंट करने की कोशिश करती थी, बट क्योंकि ये गवर्नमेंट के अगेंस्ट हो चुके थे, इन लोगों ने गवर्नमेंट के सिंबल्स को ही तोड़ना शुरू कर दिया। अगर सरकार वहां पे स्कूल बनाने की कोशिश कर रही है तो ये स्कूल को तोड़ देंगे, अगर वहां पे रेलवेज को स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रही है तो रेलवे लाइन्स को तोड़ देंगे। तो ये बिल्कुल ही सरकार के अगेंस्ट हो चुके थे। और 2009 के अंदर एक बहुत ही सोचा समझा प्लान जो है वो लेकर आया गया। 2004 वाले इस एरिया में भी जो इंदिरा गांधी सरकार कर रही थी, उन्होंने एक ऑपरेशन स्टीपल चेज करके लागू किया था, जिसके अंदर इस रिवोल्ट को क्रश कर दिया गया, राइट। बट यहाँ पे हमने एक डिफरेंट प्लान लेकर आए, आईएपी आया है वहां पे, हमारी सरकार ने इंटीग्रेटेड एक्शन प्लान को लॉन्च किया, जिसके अंदर बहुत सारे ऑपरेशंस थे, राइट। फॉर एग्जांपल मैं एक ऑपरेशन आपको बताता हूँ, एक ऑपरेशन था ऑपरेशन ग्रीन हंट, जो 2009-2010 के आसपास शायद उसको लॉन्च किया गया था। एंड उस टाइम पे डिसाइड किया गया कि भाई अब हमें ऑल आउट इन लोगों के अगेंस्ट लड़ना है और इस प्रॉब्लम को खत्म करना है, राइट right. और 2006 में आप देखोगे कि हमारे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट भी दी। उन्होंने बोला कि ये प्रॉब्लम इस हद तक अब बढ़ चुकी है कि 20,000 नक्सलाइट्स हैं जो आर्म्स लेकर घूम रहे हैं, इतने इतने छोटे छोटे बच्चे हैं जिनके हाथ में बहुत बड़े बड़े एडवांस वेपन्स हैं। और ये प्रॉब्लम आज की डेट में 2006 में पीएम मनमोहन सिंह की खुद की ये प्रॉपर लाइन थी, जिसमें उन्होंने बोला कि ये this is the biggest internal security threat that India has. इसके अलावा इंडिया को एक्सटर्नल फोर्सेज जैसे से जो थ्रेट है वो है, बट इंटरनली Naxalism सबसे बड़ा थ्रेट है, राइट। तो इसलिए बहुत हद तक आईएपी के लॉन्च करने के बाद हमने देखा कि बहुत हद तक इसके ऊपर काम किया गया, सरकार ने कहीं ना कहीं बहुत प्रॉपरली और तरीके से इस चीज़ को ख़त्म करने की कोशिश करी और काफ़ी हद तक हमें डिक्लाइन भी देखने को मिला है। आज की डेट तक अगर हम बात करें इस प्रॉब्लम की वजह से लगभग 12 से 15 हज़ार लोग, I think ये नंबर अभी मैं आपको पब्लिक फिगर्स बता रहा हूँ, शायद नंबर इससे ज़्यादा भी हो सकता है, बट इतने लोगों ने अपनी जान जो है खोई है Naxalism के अंदर, Naxalism की वजह से। इसके अंदर दोनों स्टेट के सिंबल्स या स्टेट के लोग जो स्टेट के लिए लड़ रहे थे वो भी इंक्लूडेड है, मतलब हमारी आर्म्ड फोर्सेज का नंबर भी इंक्लूडेड है और Naxalism के लिए जो लोग लड़ रहे थे वो लोग भी इंक्लूडेड है, राइट। तो देखते हैं कैसे ये जो ग्राफ है इसको समझने की कोशिश करते हैं।
कि 2004 से 10 के बीच में क्या सिचुएशन थी और आज की डेट में क्या सिचुएशन है। 2007 का यहाँ पे एग्जाम्पल लिया हुआ है और 2007 के हिसाब से कितनी डिस्ट्रिक्ट्स अफेक्टेड थी उसका यहाँ पे एक हीट मैप जो है आपको देखने को मिल रहा होगा। 2007 के हिसाब से अगर आप देखोगे तो ये जो सारा आप एरिया देख रहे हो, आप देख सकते हो कि कितने हद तक यहाँ पे रेड मींस हाईएस्ट इशू। तो यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है कि आंध्र प्रदेश के अंदर प्रॉपर फुटहोल्ड ये लोग जमा चुके थे और आंध्र प्रदेश भी काफी हद तक ट्रबल्ड एरिया बन चुका था। इसके अलावा वेस्ट बंगाल, झारखंड तो शुरू से था ही, तो वेस्ट बंगाल, झारखंड, ओडिशा, हैदराबाद बहुत ज़्यादा प्रॉपरली ये लोग जो है डीप रूटेड इन्होंने अपने अड्डे जमा लिए थे। और ये लोग यूजुअली एम्प्लॉय करते हैं ट्राई जंक्शन थ्योरी को। ट्राई जंक्शन थ्योरी बेसिकली क्या है कि जहां पे तीन स्टेट्स की कन्वर्जेंस है उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर ये अपने हेड ऑफिस बना लेते हैं या उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर ही ऑपरेट करते हैं। तो वहां पे होता क्या है कि एक ऐसा जंक्शन पॉइंट ढूंढ लिया जहां पे तीन स्टेट की पुलिस की ज्यूरिसडिक्शन बनती है। अब ये लोग जानते हैं कि क्योंकि हमारे आ, सरकार की या हमारे देश की जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उनकी पुलिस की कोऑर्डिनेशन इतनी अच्छी नहीं है, तो ये उस वजह से यहाँ पे इनको एक बेनिफिट मिल जाता है, इनके अगेंस्ट बहुत ज़्यादा कार्रवाई नहीं होती। But after implementation of integrated action plan चीज़ें बहुत हद तक चेंज हो चुकी हैं। और ये जो पर्टिकुलर मैप जो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, ये जो मैप है ये 2013 का मैप है। 2007 और 2013 को हम कंपेयर कर रहे हैं और आप देखेंगे कि काफ़ी हद तक आंध्र प्रदेश के अंदर से इस प्रॉब्लम को वाइप आउट कर दिया। वाइप आउट करने में बहुत बड़ा हाथ था आंध्र प्रदेश की एक फोर्स का जिसका नाम था ग्रे हाउंड्स, राइट। तो ग्रे हाउंड्स ने बहुत ही एक्टिवली पार्टिसिपेट किया और वहां पे इनके ऊपर अटैक्स करने शुरू किए। गोरिल्ला वॉरफेयर की ही टैक्टिक्स को खुद भी इंप्लॉय करना शुरू कर दिया और इसको प्रॉब्लम को काफी हद तक खत्म किया, राइट। तो अगर हम ग्राफिकली देखें तो फैटेलिटीज का नंबर हम देखेंगे तो maximum number of fatalities happened in 2009 and 2010। Why? Because integrated action plan जो था वो नौ, 2009 के अंदर आया और 2009, 2010, 2011 इन तीनों सालों के अंदर बहुत हद तक हमारी जो आर्म्ड फोर्सेस थी उन्होंने इन लोगों के अगेंस्ट जो है लड़ाई को शुरू कर दिया और काफ़ी हद तक इसको ख़त्म किया। तो जब हम बात करते हैं पुराने टाइम की, एक टाइम ऐसा था कि 223 से भी ज़्यादा, I think 200 plus districts जो थी वो अफेक्ट हो चुकी थी Naxalism के प्रॉब्लम से। ये नंबर बहुत पुराना है। आज की डेट में अगर हम देखें तो जो MHA, ministry of home affairs जो हमें नंबर बताती है वो बताती हैं कि आज की डेट में this number has reduced to almost 90 districts. आज की डेट में सिर्फ और सिर्फ 90 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसी रह चुकी हैं जहां पे ये प्रॉब्लम आज भी एग्जिस्ट करती है। और अभी एक रिसेंट 2020 का ही एक न्यूज़ आई थी जो कि यहाँ पे मैंने मेंशन भी करी है। एक रिसेंट न्यूज़ में जो हमारे यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं जी किशन रेड्डी, उन्होंने बोला कि 90 स्टेट्स में आज तक जो है हमें देखने को मिल रही है ये प्रॉब्लम, बट 2020 के अंदर अभी तक पिछले 4 5 6 महीनों के अंदर अंदर, अब तो पूरा साल हो चुका है, ये न्यूज़ है सितंबर की, तो उन्होंने बोला है सितंबर 2020 के अकॉर्डिंगली 9 महीने में सिर्फ और सिर्फ 46 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर ही वायलेंस देखने को मिला है। बाकी जो 45 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां पे हमें पता है Naxalism एग्जिस्ट करती है, वहां पे वायलेंस देखने को नहीं मिला।
अब इसके पीछे रीजंस काफ़ी हो सकते हैं, काफ़ी हद तक आपने पढ़ा भी होगा, बहुत सारे आर्टिकल्स भी आए थे कि Naxalism जो है कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा इनको प्रॉब्लम आई है, because ये लोगों के पास खाना पीना इतने अच्छे से स्टोर्ड नहीं था, ये बहुत हद तक अपने ऑपरेशंस कैरी आउट नहीं कर पाए because of Covid. तो ये एक डेटा जो है रिसेंटली सामने आया है। सो, अब मेजर रीजंस क्या हैं इस रिवोल्ट के, थोड़ा सा इसके बारे में चर्चा करेंगे और वे फॉरवर्ड क्या है, just what we can think of कि हमें क्या करना चाहिए आगे चलकर। सबसे बड़ा रीजन तो कल्चरल डिफरेंसेस इन लोगों के साथ, राइट। ट्राइबल पीपल हैं, जहां पे रहते हैं वहां पे बहुत ज़्यादा डेंस फॉरेस्ट हैं, राइट। डेंस फॉरेस्ट होने की वजह से इन लोगों तक डेवलपमेंट नहीं पहुंच पाई, राइट। क्योंकि ये लोग अपना एक सेपरेट रिलीजन फॉलो करते हैं, इसलिए ये मेन स्ट्रीम इंडिया के साथ कभी मिल नहीं पाए, राइट। लैंग्वेजेस इनके डिफरेंट हैं, इसलिए हम लोगों के साथ इनका कनेक्शन अच्छे से नहीं बना। दूसरी चीज़, इसको इस तरह से भी लिंक किया जा सकता है कि क्योंकि हमारे देश ने कोशिश ही नहीं करी, हमारी सरकारों ने कोशिश ही नहीं करी कि बहुत हद तक इस एरिया में डेवलपमेंट करी जाए, तो वो भी एक कहीं हद तक, काफ़ी हद तक एक मुद्दा है जिसकी वजह से ये लोग जो है परेशान रहे हैं हम लोगों से शुरू से ही। हिस्टोरिकली सोशो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स एक बहुत बड़ा इशू है जिसकी वजह से इन लोगों ने इस रास्ते को अपनाया है कि गवर्नमेंट के अगेंस्ट ही आर्म्स उठाए हैं इन लोगों ने। सबसे बड़ा इशू, क्योंकि ये लोग ट्राइबल लोग हैं, सिर्फ ज़मीन को प्यार करते हैं, और इनका सबसे बड़ा इशू है इनकी जल, जंगल और ज़मीन, राइट। ये बोलते हैं कि ना तो हमारे पास स्वच्छ पानी है पीने के लिए, ना हमारे पास प्रॉपर वाटर सैनिटेशन के मेजर्स हैं, ना सरकार ने उसके लिए कुछ किया। हमारे जंगलों को हमसे ले लिया, हम शुरू से पैदा ही जंगलों में हुए हैं, हमारी सारी ज़िंदगी जंगल है, हमारे खुद के एंसेस्टर्स भी इन जंगलों में ही पैदा होकर मर गए, और आज आप हमसे ये जंगल खरीद रहे हो या जंगल हमसे छीन रहे हो। आपने फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट लगा दिया, आपने बोला कि जितने भी जंगल हैं उनके अंदर सरकार फॉरेस्ट कंजर्वेशन करेगी या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उसको घोषित करेगी। उसके तहत हमें बोला गया कि अब जंगल छोड़ो, आप कहीं और मूव हो जाओ, हम वहीं पे रहना चाहते हैं, वही हमारी ज़मीन है। तो आपने हमसे अपनी ना तो हमारे जल को स्वच्छ किया, सैनिटाइज किया, हमारे जंगल हमसे छीन लिए, हमारी ज़मीन हमसे छीन ली। आपने बोला था कि आप लैंड रिफॉर्म्स करोगे, लैंड सीलिंग एक्ट को हटा के हमें थोड़ी बहुत लैंड दोगे, उसकी इंप्लीमेंटेशन नहीं आप लोगों ने करी। हमारे तक किसी भी तरह की डेवलपमेंट नहीं पहुंची, क्योंकि डेवलपमेंट नहीं पहुंची हम आज तक पावर्टी में रह रहे हैं, हमारे तक एजुकेशन नहीं पहुंची इसलिए हम इलिटरेट हैं। तो ये बहुत सारे इश्यूज हैं जिनकी वजह से जो है ये जो प्रॉब्लम है आज की डेट में इतनी बड़ी देखने को मिलती है। तो जो तो लोग इन प्रॉब्लम्स के सॉल्व होने से अपने आप को Naxalism से अलग कर सकते हैं, उनके लिए सरकार क्या कर रही है, डेवलपमेंट करने की कोशिश कर रही है, इन सारी चीज़ों के ऊपर काम कर रही है। और जो इंटीग्रेटेड एक्शन प्लान है उसके उसके अंदर भी बहुत सारे ऐसे ऑपरेशंस चालू किए गए जहां पे डेवलपमेंट का काम किया गया आईएपी के थ्रू, बट अभी तक भी पूरी तरह से उसकी इंप्लीमेंटेशन पूरी नहीं हो पाई है। बहुत सारे एरियाज में आज भी वो इश्यूज देखने को मिलते हैं, राइट। तो अब कर क्या सकते हैं, what is the way forward, right. अब क्या करना है, सबसे बड़ा चीज जो मुझे लगता है हो सकती है वो है कि कम्युनिकेट करना बहुत ज़रूरी है इन लोगों से। ये जो लोग हमारे खिलाफ लड़ रहे हैं आज, इनसे पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इनके प्रेफरेंसेस क्या हैं, राइट, इनकी सबसे बड़े इश्यूज क्या हैं, ताकि ताकि हम ये समझ पाएँ कि जो सबसे बड़ा इशू है सबसे पहले उसको सॉल्व किया जाए। So communication is the key, right. सबसे बड़ी चीज़ अंडरस्टैंड करें कि इनकी प्रॉब्लम क्या है। दूसरी चीज़, जो लोग ऑलरेडी इस प्रॉब्लम के अंदर अब हैं, जो हमारे देश से खुद लड़ रहे हैं अब, उनको ऐसी स्कीम दी जाए ताकि वो रिहेबिलिटेट कर पाएँ, उनकी स्किल ऐसी डेवलपमेंट करी जाए ताकि अगर वो Naxalism को छोड़ते हैं तो उनके पास किसी ना किसी तरह सेल्फ एम्प्लॉय करने का कोई ना कोई चारा हो, राइट। अब भीख ना मांगनी पड़े, किसी और के उस पर ना जाना पड़े। काफ़ी हद तक ये लोग आर्म्स उठाते इसलिए भी हैं क्योंकि इनकी डिग्निटी को बूस्ट मिलता है, राइट, कि मेरे पास अब आर्म्स हैं तो मेरी अब बात सुनेंगे, अब मुझे किसी चीज़ का डर नहीं है। तो इनकी, उनको इतना इस हद तक स्किल उनकी डेवलप कर दी जाए ताकि ये लोग खुद ही सेल्फ एम्प्लॉय हो जाएं, राइट। इसके अलावा अभी 2017 में हमने देखा था कि राजनाथ सिंह जी ने एक बहुत ही बड़ा टाइटल दिया था, समाधान बोला था उन्होंने 2017 में इस टर्म को कॉइन किया था, which directly comes under the ministry of home affairs. और उन्होंने बोला कि समाधान के तहत हम बहुत सारी चीज़ें strategic implementation of all the operations दोबारा से कर रहे हैं और कैरी आउट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाया जाए और इन लोगों को प्रॉपरली जो है मेन स्ट्रीम सोसाइटी के साथ लिंक किया जाए। So all of this is going on, it has been going on from the past 50 years now, but अभी तक भी कंक्रीट सॉल्यूशंस या अभी तक भी प्रॉपरली इस प्रॉब्लम को ख़त्म नहीं किया गया है। But I am very optimistic कि अगर हम बहुत अच्छे से इन इश्यूज़ को समझेंगे और गवर्नमेंट इन इश्यूज़ के ऊपर एक्चुअल काम करके दिखाएगी तो काफ़ी हद तक इन लोगों को जो है मेन स्ट्रीम सोसाइटी के साथ लिंक करना इम्पॉसिबल नहीं है, मुश्किल ज़रूर है, राइट। काफ़ी हद तक इन लोगों को ऑलरेडी बहुत सारी स्कीम्स ऐसी दी गई हैं कि आप छोड़ दो Naxalism को और अपने आप को सरेंडर कर दो। बहुत सारी सरेंडर पॉलिसीज़ भी दी गई हैं इन लोगों को और लगभग 15 से 20 हज़ार लोगों ने सरेंडर भी किया है, राइट। तो उनको कुछ प्राइस भी अनाउंस किया सरकार ने कि हम आपको कुछ कैश प्राइस देंगे ताकि आपके 5-6 साल जो इनिशियली हैं, अब आप क्योंकि एक हद तक मिलिटेंसी को छोड़ रहे हो, एक्सट्रीमिज्म को छोड़ के मेन स्ट्रीम सोसाइटी में आ रहे हो, तो आपके कुछ टाइम के लिए आपको सपोर्ट करने के लिए सरकार पैसा भी देगी। तो बहुत सारी ऐसी स्कीम्स और लेकर आनी पड़ सकती हैं, but government should make sure that they communicate with these people and try to rehabilitate these people into the mainstream society. So this is it for Naxalism. I hope, uh, this was very brief. ये बहुत ही एक brief understanding थी. I hope, uh, I, I, I did justice to this. So thank you for being a part of this, uh, small session. Uh, we'll catch you in the next session next week. Till then, bye bye, take care.